आप सभी मशरूम के दीवानों को दावत मिलने वाली है, क्योंकि अब हम सीखने वाले हैं मशरूम क्रीम सॉस। मशरूम और पास्ता स्वर्ग में बनाया हुआ कॉम्बिनेशन है। तो आइए इस बढ़िया डिश को बनाते हैं। पहले हम सारी सामग्री इकट्ठी कर लेते हैं। हमें चाहिए होगा किसी भी प्रकार के mushroom, shiitake mushroom, button mushroom, morels या ट्रूफल भी चलेंगे। थोड़ी सी क्रीम, आपकी पसंद का चीज़, थोड़ा सा कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा थाइम, थोड़ा सा मक्खन और डुमिग्ला सॉस। आप साधनों और उपकरणों के बिना तो पकाना शुरू नहीं कर सकते हैं। आइए देखें कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। एक मध्यम आकार का सॉस पैन, एक चपटा लकड़ी का चम्मच और एक बाउल। चलिए जल्दी से पास्ता बनाते हैं। शुरू करते हैं। पहले पैन को गैस पर रखें, थोड़ा मक्खन डालें और उसे पिघलने दें। मशरूम डालें और उन्हें पैन में सौटे करें। उन्हें तब तक पकाना है जब तक उनका सारा पानी सूख ना जाए। उन्हें इस प्रकार सूखा होना चाहिए। क्रीम डालें। अब आप सामग्री को सॉस पैन में तब तक रिड्यूस होने के लिए छोड़ दें जब तक वो गाढ़ी ना हो जाए। अब समय है डुमिग्ला सॉस डालने का। इससे सॉस पतला हो जाएगा। सॉस को नमक और काली मिर्च से सीजन करें। थोड़ा सा पार्सले और बहुत सा घिसा हुआ चीज़ डालकर सजाएँ। आपका मशरूम सॉस तैयार है। आपको बस इसे मन चाहे पास्ता के साथ सर्व करना है।
यदि आपका कोई चरण छूट गया हो तो आइए एक बार ये प्रक्रिया फिर से दोहराते हैं।